पारिवारिक पार्टी, उनके मुखिया और सदस्यता अभियान शुरू कर कब हो रहा है? जब पेशी है चारा घोटाला में। तो यही यही है राष्ट्रीय जनता दल का चरित्र। लेकिन राष्ट्रीय जनता दल का सदस्य संख्या भी बढ़ा है पिछले चुनाव में, लेकिन इनके बहुत सारे समर्पित कार्यकर्ता जेल खाने में भी हैं। तो जेल में भी सदस्यता अभियान चलेगा ना? जेल में जो भी आपके समर्थक हैं उनको, उनके वहाँ के लिए पार्टी की ओर से प्रभारी बनाइए और मजबूत आत्मबल के व्यक्ति को प्रभारी बनाइए। सदमा में आ गए होंगे जब विधान जब माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी आपसे भ्रष्टाचार का आरोप लगा तो आपसे जवाब मांगे थे, तो आपने कहा था क्या कि नई सरकार बननी चाहिए?
राजद के द्वारा सदस्यता अभियान की शुरुआत नए सिरे से कर दी गई है, जिसकी शुरुआत राजद सुप्रीमो Lalu प्रसाद यादव ने की है। ऐसे में जदयू के एमएलसी नीरज कुमार जी हैं, बात करेंगे कैसे देख रहे हैं राजद ने सदस्यता अभियान की शुरुआत की है।
पारिवारिक पार्टी का परिवार के मुखिया के द्वारा सदस्यता अभियान की शुरुआत और डोरंडा कोषागार के पहले मतलब भ्रष्टाचार का जो आरोप लगा है, जो सजा हुआ, तो उसकी पेशी के पहले सदस्यता अभियान देखिए मुहूर्त कैसा है, मतलब पारिवारिक पार्टी, उनके मुखिया और सदस्यता अभियान शुरू कर कब हो रहा है? जब पेशी है चारा घोटाला में। तो यही यही है राष्ट्रीय जनता दल का चरित्र। तो स्वाभाविक है उनके दल का आंतरिक मामला सदस्यता अभियान चलाना ही चाहिए। और कोई पारिवारिक पार्टी है, चुनाव आयोग का निर्देश नहीं रहता तो ये सब कहाँ चल रहा है वहाँ? वहाँ तो बाबा नाम केवलम करते रहिए। इसलिए मजबूरी है कि चुनाव आयोग का बंदिश है, इसलिए सदस्यता अभियान चलाना पड़ेगा, राष्ट्रीय अधिवेशन करना पड़ेगा, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की परिषद की बैठक करना होगा। लेकिन राष्ट्रीय जनता दल का सदस्य संख्या भी बढ़ा है पिछले चुनाव में, लेकिन इनके बहुत सारे समर्पित कार्यकर्ता जेल खाने में भी हैं। तो जेल में भी सदस्यता अभियान चलेगा ना? जो इनके आइकॉन हैं राजनीति के सब लोग, कोई कोई यहाँ गिरा, कोई वहाँ गिरा, कोई मान लीजिए विभिन्न जेलों के अंदर में हैं, तो सब जेल में भी तो सदस्यता प्रभारी नियुक्त करना चाहिए। और हम बिना मांगे को सलाह दे रहे हैं। जेल मैनुअल यह स्पष्ट कहता है कि अगर जेल के अंदर कोई कैदी है तो उसको अगर आप उससे कोई भी सदस्यता अभियान चाहे जो भी हो प्रारूप उसका हो, तो उसके लिए जेल अधीक्षक से अनुमति लेकर के ही कोई सिग्नेचर करेगा।
तो ये बहुत आवश्यक है। इसलिए प्रभारी जब भी नियुक्त करिए तो उनको यह बता दीजिए, वो बेचारा कार्यकर्ता है, राजनीतिक कार्यकर्ता है। अब वो गए या दस्तखत करा लेंगे, दस्तखत करा लिए तो पता चला कि जेल मैनुअल के तहत जो अंदर में है उन पर तो केस हो ही रहा है, और जो कराने गया वो भी झंझट में पड़ जाएगा। और यह दावा भी किया गया है कि जो ज़्यादा सदस्य बनाएगा उसको विधानसभा लोकसभा में टिकट दिया जाएगा। पूर्व का इतिहास ऐसा नहीं रहा है, लेकिन अब देखिए इस बार नई नई पीढ़ी है, क्या होता है मैं नहीं जानता हूँ भविष्य, लेकिन अब तक की परंपरा यही रही है कि ज़मीन दान करिए, कुछ दान करिए, बिना दान के कुछ राजनीति में निष्कर्ष नहीं निकलता है। इसलिए हमारी अपेक्षा है कि जेल मैनुअल का पालन करिए, जेल में जो भी आपके समर्थक हैं उनको उनके वहाँ के लिए पार्टी की ओर से प्रभारी बनाइए और मजबूत आत्मबल व्यक्ति को प्रभारी बनाइएगा। जेल उल सब आदमी तो नहीं जा सकता है ना, अब जो समाज में गरीब तबके के कार्यकर्ता है वो बेचारे कहाँ से जा पाएंगे। इसलिए सदस्यता अभियान उनका आंतरिक मामला है।
अच्छा, प्रतिपक्ष के नेता ने यह भी कहा है कि मुख्यमंत्री के बारे में समाजवाद की चर्चा जब प्रधानमंत्री मोदी करते हैं तो वो समय याद करना चाहिए जब डीएनए पर सवाल उठे थे। तो कौन सही है कौन गलत है, मुख्यमंत्री सही है प्रधानमंत्री सही है?
देखिए, माननीय तेजस्वी यादव जी, हम लोगों को Bihar की जनता ने किस सवाल पर आदेश दिया, जनादेश दिया था 2015 में नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में। और नीतीश कुमार जी ने क्या कहा था? जीरो टॉलरेंस, भ्रष्टाचार का आरोप लगा था। और आपको स्मरण तेजस्वी यादव नहीं होगा, चूंकि आप सदमा में आ गए होंगे जब विधान जब माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी आपसे भ्रष्टाचार का आरोप लगा तो आपसे जवाब मांगे थे, तो आपने कहा था क्या कि नई सरकार बननी चाहिए? आपने यह कहा था कि विधानसभा भंग होना चाहिए, सॉरी विधानसभा भंग होना चाहिए, नया सिरा से चुनाव होना चाहिए। तो Bihar की जो परिस्थिति थी, माननीय विधायक भी नहीं चाहते थे कि चुनाव हो, चूंकि तत्काल चुनाव लड़के आए थे और आप संपत्ति सृजन के मामले में हुए। तो हम आ, हम जानना चाहते हैं कि माननीय तेजस्वी यादव जी जीरो टॉलरेंस की नीति थी, तो डेली न्यू एसेट्स का था, आप तो डेली न्यू एसेट्स में लग गए थे। तो यह महत्वपूर्ण विषय कि राज्य हित में यह लिया गया फैसला। और आपके पिताजी ने पहले फोन किया था, याद है ना आपको तेजस्वी यादव जी, एनडीटीवी निकाल करके देख लीजिए, उसमें आपके पिताजी ने नीतीश जी को फ़ोन किया था, नीतीश जी नहीं गए थे। एनडीटीवी में गूगल में जाके सर्च करके देख लीजिए, वह सार्वजनिक है कि मैंने पहली बार फ़ोन किया। तो आपको ज़रूरत होती है, लेकिन हमारे हमारी ज़रूरत अगर है तो भ्रष्टाचार की बुनियाद पर राजनीति को ले जाना जिसको है, वह वह दिशा हमें मंजूर नहीं।
अच्छा, एमएलसी चुनाव को लेकर आज राजद घोषणा करेगी, आप लोगों की कब आधिकारिक रूप से घोषणा होगी, कौन से प्रत्याशी कहाँ से लड़ रहे हैं?
अब देखिए, हम अब इस संबंध में तो पार्टी का प्रदेश नेतृत्व तय करेगा, इसकी आप औपचारिक जानकारी नहीं है। लेकिन अगर राष्ट्रीय जनता दल घोषणा करता है तो कांग्रेस पार्टी के लिए ना महत्वपूर्ण विषय होगा वह। ये कैसा गठबंधन है, ये कैसा गठबंधन है कि कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ गिरा। हमारी उम्मीद है कि कांग्रेस पार्टी अब मजबूती के साथ लगातार बिना लोभ लालच के प्रतिकार जरूर करते रहेगी, राजनीतिक प्रतिकार करते रहेगी।
कांग्रेस केंद्र में साथ है लेकिन Bihar में अलग है, उनका कहना है कि केंद्र में हम उनके साथ रहेंगे।
तो केंद्र में इनका है कौन? माने लोकसभा में एको को बोहनी नहीं हुआ एमपी का, अरे राजद का बोहनी हुआ है, तो आप केंद्र में क्या करिएगा? आपकी उपयोगिता कांग्रेस के लिए क्या होगा? भाई लोकसभा में जब एक भी सांसद इनके नहीं है तो विपक्ष की राजनीति में लोकसभा में जब सांसद ही नहीं है तो इनकी भूमिका क्या है? तो केंद्र में कह रहे हैं कि हमारी भूमिका रहेगी और Bihar में नहीं रहेगी, तो केंद्र में तो आपको लोकसभा में सांसद ही नहीं है, तो लोकसभा से तय होता है पक्ष और विपक्ष। राज्यसभा एक संस्था जैसे हम विधान परिषद है, लेकिन विधानसभा में अगर बहुमत सरकार बनाने का तभी सरकार बनेगी। तो लोकसभा में रहा न कुल में रोबन हारा है। आप कह रहे हैं कि दिल्ली में हम साथ हैं, तो दिल्ली में आपके, आपके साथ कोई सांसद ही नहीं है, तो आप रह के क्या करिएगा? इसलिए ये, ये सब चूँकि आर्थिक रेस का घोड़ा खोजना था तो क्या जरूरत अभी है।
तो हमारे साथ नीरज कुमार जी थे जिन्होंने तमाम सवालों का जवाब दिया। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।